आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे संवर्धना मदरसन स्टॉक के बारे में और टेक्निकली यहाँ ट्रेंड देखेंगे तो कंसोलिडेट फॉर्म में ट्रेड होते हुए दिख रहा है। और लास्ट न्यूज़ हमने यहाँ देखा था 1.6 परसेंट स्टेक सेल करेगी जिसमें 9.2 सीआर करोड़ शेयर सेलिंग होगा। और यहाँ हमने गलती से 92 करोड़ लिख दिया था तो उसको थोड़ा एडजस्ट करेंगे। इसके साथ ही टेक्निकली ट्रेंड देखेंगे तो थोड़ा वीकनेस दिख रहा है और मैं इस समय मानता हूँ कि लॉन्ग करने से बचना चाहिए। हालांकि इस वीकनेस में भी मोर देन 80 परसेंट की बाइंग इस बात का इंडिकेशन है कि ट्रेंड अभी भी स्ट्रांग है। और यहाँ देखेंगे डेली टाइम फ्रेम में तो किस प्रकार से स्टॉक एक ही रेंज में कंसोलिडेट हो रहा है, यानी यहाँ से एक ब्रेकआउट दिख सकता है। लेकिन ब्रेकआउट का कंफर्मेशन कब होगा? जब मिनिमम इस लेवल को, ये चूंकि रेजिस्टेंस जोन है, ये सप्लाई जोन है, इसको जब तक ब्रेकआउट नहीं करता है तब तक के लिए लॉन्ग करने से बचेंगे। एक बार ब्रेकआउट पे इजीली टारगेट 84, 90 और 110 तक के तीन टारगेट आपको नेक्स्ट थ्री मंथ में इजीली देखने को मिलने वाला है। लेकिन सेल स्टॉक का ट्रेंड काफ़ी स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड है और इस समय देखेंगे तो 140 टारगेट रिवाइज करा गया है और बहुत सारे पॉजिटिव न्यूज़ कैपेक्स की कही गई है। उसके बाद जो हायर आयरन और प्राइस ग्लोबली का कारण दिया गया है, तो इस समय मुझे लगता है कि सेल एक बेटर अपॉर्चुनिटी है। मदरसन के पैसे को सेल के तरफ लिया जा सकता है, जहां 100 और 110 तक के टारगेट इजीली दिखेंगे। हालांकि 140 तक के टारगेट जो है एनालिस्टों का दिया गया है। एसएल नाइन्टी के नीचे के एसएल लेंगे थ्री रुपीज़ के आसपास का, और टारगेट जो है वन फाइव टू वन टेन तक का श्योरली ले सकते हैं।